हेलो दोस्तों, Class 12 IP में आज हम लोग बात करेंगे चैप्टर नंबर सिक्स के बारे में और इस चैप्टर में मैं आपको बताने वाला हूँ Functions के बारे में कि MySQL में Functions क्या होते हैं। Functions दोस्तों क्या है कि आपके पास में एक छोटा सा कोड होता है जिसको आप कुछ वैल्यू देते हैं, यानी कि पैरामीटर में आप कुछ वैल्यू पास करते हैं और दोस्तों वो फंक्शन वापस कुछ आपको रिटर्न करता है। जैसे अगर मैं बात करता हूँ एक फंक्शन है नाउ, तो नाउ फंक्शन क्या करेगा, करंट डेट के साथ साथ आपको टाइम भी रिटर्न करेगा। इसी टाइप से अगर मैं यहाँ एक फंक्शन यूज़ करता हूँ जिसमें कि मुझे लेफ्ट साइड से तीन कैरेक्टर चाहिए, राइट साइड से दो कैरेक्टर चाहिए, या इस स्ट्रिंग के अंदर ये पर्टिकुलर सब स्ट्रिंग आती है या नहीं आती है, या मैं किसी नंबर को एवरेज लेना चाह रहा हूँ, किसी का मैं राउंड करना चाह रहा हूँ, या फिर मैं किसी का प्रोडक्ट देखना चाह रहा हूँ, या दोस्तों मैं किसी एक पर्टिकुलर डेट में से टाइम निकालना चाह रहा हूँ, या डेट निकालना चाह रहा हूँ, या मिनट निकालना चाह रहा हूँ, या आवर निकालना चाह रहा हूँ, तो ये सारे काम करने के लिए MySQL में पहले से ही कुछ Functions अवेलेबल होते हैं। अब जो Functions आपके पास है वो बेसिकली दो टाइप के होते हैं। एक जिसको हम लोग कहते हैं यूजर डिफाइंड फंक्शन, यानी कि वो फंक्शन जो कि हम लोग खुद क्रिएट करते हैं, और एक वो Functions होते हैं जो MySQL आपको पहले से अवेलेबल कर रहा था, जिसको हम लोग बोलते हैं यहाँ पर बिल्ट इन Functions. तो हम लोग आज जो डिस्कस कर रहे हैं वो अपने पास है MySQL function, और इसके अंदर मैं आपको बहुत सारे अलग-अलग तरीकों की चीज़ों को बताने वाला हूँ। सबसे पहले हम लोग यहाँ पर बात करते हैं MySQL के अंदर कि आखिर फंक्शन होता क्या है। तो function is a stored program, यानी कि पहले से बनाया हुआ हमारे पास एक प्रोग्राम होता है जो ये बताता है कि इस फंक्शन को कितनी आर्ग्यूमेंट देनी है, ये फंक्शन उसको किस तरीके से प्रोसेस करेगा और ये फंक्शन वापस फाइनली क्या रिजल्ट देगा। जैसे कि मैं आपको एक फंक्शन बता रहा था, एक फंक्शन अपने पास में होता है, जैसे कि एक फंक्शन का नाम है अपने पास राउंड। तो मैं क्या कर दूंगा, ये एक राउंड फंक्शन लिखूंगा और राउंड फंक्शन में मैं लिखता हूँ सपोज 57.23121 और कॉमा करके मैं इसमें लिख देता हूँ सपोज की 2। इसका मतलब क्या हो जाएगा, कॉमा टू का, इस कॉमा टू का मतलब क्या है कि पॉइंट के बाद की जो वैल्यू है आपके पास जैसे 23, तो ये हमको दो ही वैल्यू चाहिए, ठीक है। कॉमा टू का मतलब क्या है, पॉइंट के बाद हमको दो वैल्यू चाहिए। तो ये क्या करेगा, इसका जो आउटपुट है वो आपको क्या दे देगा, 57.23। हाँ, अगर बाय the way ये आपके पास नेक्स्ट वैल्यू 5 या 5 से ज़्यादा होती तो फिर ये आपके पास 24 आपको रिटर्न करता है। तो यहाँ पर हम लोग क्या कह रहे हैं कि फंक्शन क्या होता है, एक स्टोर्ड प्रोग्राम होता है that you can pass parameter, जिसको कि आप कुछ पैरामीटर कुछ वैल्यूज पास करते हैं into and it returns a single value. तो जो Functions को आप वैल्यू भेजते हैं उस पर कुछ प्रोसेस होता है, उसका कुछ रिजल्ट आपके सामने आता है। ऐसे हम बात करेंगे कि जो Functions होते हैं MySQL में वो दोस्तों दो तरीके के आपके पास होते हैं। एक बिल्ट इन फंक्शन होते हैं, इसको कई बार हम लोग इनबिल्ट भी बोलते हैं। तो बिल्ट इन फंक्शन क्या होते हैं, वो सारे Functions होते हैं जो कि MySQL आपको प्रोवाइड कराता है। लेकिन अगर कोई यूजर चाहे तो वो अपने कंप्यूटर पे दोस्तों खुद भी फंक्शन लिख सकता है MySQL के लिए। उसको क्या बोलते हैं हम लोग, यूजर डिफाइंड Functions. यानी कि मेरे कंप्यूटर में जब मैंने MySQL download किया होगा तो दोस्तों मुझे सारे के सारे बिल्ट इन Functions मिल चुके होंगे।
लेकिन अगर मैं चाहता हूं कि यूजर डिफाइंड फंक्शन बनाऊं तो वो सारे फंक्शन सिर्फ मेरे ही कंप्यूटर पे चलेंगे, किसी दूसरे कंप्यूटर पे नहीं, क्योंकि वो सिर्फ मैंने अपने खुद के लिए बनाए हैं। ठीक है, तो इस टाइप से हमारे पास एक यूजर डिफाइंड फंक्शन भी होता है। अब बिल्ट इन फंक्शंस तो क्या है कि हमारे कोर्स में है, हम इसको आगे डिस्कस करेंगे, लेकिन यूजर डिफाइंड फंक्शन हमारे कोर्स में नहीं है, बट बहुत छोटा सा एक इंट्रोडक्शन मैं आपको जरूर देने वाला हूँ। अब बिल्ट इन Functions क्या होते हैं, तो ये ऐसे Functions होते हैं यानी कि MySQL provides a rich set of built in functions. बहुत सारे Functions आपको MySQL provide कराता है that you can use to perform various operation on your data. आप अपने डेटा के ऊपर बहुत सारे ऑपरेशंस कर सकते हैं। ऐसे अलग-अलग टाइप के बहुत सारे Functions आपको प्रोवाइड किए जाते हैं, जैसे कि मैंने अभी इतने सारे नाम लिए थे कि राउंड कर सकते हैं, एब्सोल्यूट वैल्यू निकाल सकते हैं, पाई की वैल्यू निकाल सकते हैं। ऐसे ही आप यहाँ पर लोअर केस अपर केस में स्ट्रिंग को कन्वर्ट कर सकते हैं, डेट टाइम को एक्सट्रैक्ट कर सकते हैं अपने डेट के थ्रू। तो बहुत सारे Functions आपको यहाँ पर मिलते हैं। अब ये जो MySQL है दोस्तों, ये आपको जो बिल्ट इन Functions देता है, ये फिर से आपको दो अलग-अलग कैटेगरी में कन्वर्ट करके देता है। तो ब्रॉडली कैटेगराइज इनटू, एक होता है सिंगल रो, एक होता है एग्रीगेट। अब सिंगल रो का मतलब क्या होता है, जैसे कि मैं अगर बात करता हूँ, मेरे पास एक एक्सेल के अंदर आ, कह सकते हैं कि जैसे एक्सेल में अपने पास डेटा होता है या MySQL में आपके पास डेटा होता है, तो यहाँ पर मेरे पास क्या है कि कुछ नंबर लिखे हुए हैं, ठीक है, या कुछ वैल्यूज पड़ी है। जैसे कि सपोज मेरे पास है 72.35, यहाँ पर लिखा है 98.2, यहाँ लिखा है 81.57, ठीक है। तो अगर मैं इस एक रो को मैं चाहता हूँ राउंड करना, तो वो मैं एक एक रो को करूँगा, पहले इस रो को करूँगा, फिर उसके बाद इस वाली रो को, फिर उसके बाद इस वाली रो को। तो एक एक रो पे जो काम होता है उसको तो हम क्या बोलते हैं, Single Row फंक्शन। एक होता है एग्रीगेट। एग्रीगेट क्या करता है कि इन सभी का सम कितना हो रहा है, तो ये मल्टीपल रो के ऊपर जब काम होता है तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं, एग्रीगेट फंक्शन। इस चैप्टर में, चैप्टर 6 में हमारे पास केवल Single Row Functions है, तो मैं वो बताऊंगा। और एग्रीगेट फंक्शन जो है दोस्तों, वो मैंने चैप्टर नंबर 7 में आपको, मुझे आपको बताना है। तो चैप्टर नंबर 7 में बहुत सारे टॉपिक्स हैं, यानी कि उस चैप्टर का नाम ही आपके पास है यूजिंग क्वेरी विद MySQL। तो MySQL में आप क्वेरी कैसे लिखते हैं, साथ साथ में आप ऑर्डर बाय करते हैं। देन इसके बाद हमारे पास आता है हमारा main topic, that is aggregate function. Aggregate functions को हम लोग यूज करते हैं दोस्तों ग्रुप बाय के साथ में भी और हैविंग के साथ में भी। तो ये एग्रीगेट Functions जो है हम लोग डेडिकेटेड चैप्टर 7 में डिस्कस करेंगे। थोड़ा सा यहाँ मैं आपको इसके बारे में भी बताऊंगा, लेकिन मेन हमारा जो टॉपिक है वो क्या है यहाँ पर Single Row Functions. अब इसमें अगर हम बात करें Single Row Functions क्या होते हैं, तो single row functions operate on individual row, एक रो पे काम करते हैं, ठीक है, and return a single result. जैसे कि मैं अगर आपसे कह रहा था कि एक मेरे पास में रो है, ठीक है, एक रो है जिसके अंदर मैंने सपोज कि फर्स्ट नेम और लास्ट नेम ले रखा है, ठीक है। इसमें मेरे पास किसी का फर्स्ट नेम है, जैसे कि किसी का नाम है रवि और यहाँ पर लिखा हुआ है रवि के बाद यहाँ कुमार, तो मैं चाहता हूँ इसका नाम रवि कुमार लिखा आ जाए। तो मैं क्या कर रहा हूँ, दो अलग अलग डेटा को लेकर के कॉन्केटिनेट कर रहा हूँ और ये एक रो पे काम करेगा। ऐसे ही हो सकता है किसी और रो पे भी फर्स्ट नेम और लास्ट नेम हो, ऐसे ही हो सकता है और नेक्स्ट रो में भी फर्स्ट नेम और लास्ट नेम हो। तो एक एक रो पे आप काम करते हैं और ये फंक्शन आपको रिटर्न करता है एक सिंगल वैल्यू। उसके लिए हमारे पास क्या है, Single Row Function. तो operate on individual rows and return a single result per row, ठीक है। These functions can be used in select clause. तो आप क्या करते हैं, इस टाइप के functions को यूज करने के लिए आपको सबसे पहले क्या लिखना पड़ता है, आप लिखते हैं सेलेक्ट। सपोज दोस्तों सेलेक्ट के बाद आप जाके लिखेंगे नाउ, तो ये फंक्शन आपको रिटर्न क्या कर देगा, करंट डेट और टाइम। तो जो भी आप functions यूज करते हैं इन सबसे पहले, इन सब के आगे आप क्या लगाते हैं यहाँ पर सेलेक्ट। तो यही लिखा है यहाँ पर मैंने कि this functions can be used in the select clause, ठीक है, वेयर क्लॉज और in any other part of a SQL statement that deal with individual value. तो जो भी आपके पास इंडिविजुअल वैल्यू के साथ डील करता है वहां पर आप इन functions को लगा सकते हैं। कुछ एग्जाम्पल्स देख सकते हैं हम लोग बेसिकली कि जो सिंगल रो है वो कौन कौन से होते हैं। तो आपके पास होता है स्ट्रिंग, आपके पास होता है न्यूमेरिक और आपके पास होता है डेट एंड टाइम। जो स्ट्रिंग है दोस्तों उसमें बहुत सारे एग्जाम्पल्स हैं, जैसे कि कॉन्केटिनेट दो स्ट्रिंग को जोड़ता है, सब स्ट्रिंग जो किसी स्ट्रिंग में से एक पर्टिकुलर सब स्ट्रिंग को रीड कर सकता है, किसी स्ट्रिंग की लेंथ देखने के लिए आप लेंथ फंक्शन यूज कर सकते हैं, स्ट्रिंग को आप रिप्लेस करना चाहते हैं तो रिप्लेस फंक्शन यूज कर सकते हैं। ऐसे बहुत सारे आपके पास स्ट्रिंग functions होने वाले हैं। ऐसे ही जो Numeric फंक्शन है जैसे कि एबीएस एब्सोल्यूट वैल्यू देता है, सील फंक्शन जो कि वैल्यू को अप करता है, ऐसे ही आपके पास फ्लोर है, ऐसे ही राउंड फंक्शन है। तो बहुत सारे फंक्शन न्यूमेरिक है और ऐसे ही नाउ है, करंट डेट है और भी बहुत सारे functions हैं। ये सारे आपके पास डेट एंड टाइम के functions है। तो इनको एक एक करके हम लोग डिस्कस करेंगे। लेकिन दोस्तों हम लोग अभी किसके बारे में बात कर रहे हैं, पहले हम बात कर रहे हैं सिंगल रो, इसके बाद अपने पास क्या आएगा Aggregate. Aggregate Functions क्या हो गए, ऐसे functions होते हैं जो मल्टीपल रोज पे काम करते हैं। तो aggregate functions perform calculation. Basically इसमें दोस्तों आपके पास में पांच टाइप के functions होते हैं, एक सम है, एक एवरेज है, एक काउंट है, एक मैक्स है, एक मिन है। तो ये पांच functions आपके पास होते हैं, बेसिकली कैलकुलेशंस का काम करते हैं, न्यूमेरिक वैल्यूज के ऊपर ये काम करते हैं, ठीक है। On a set of values and return a single value. जैसे सम क्या करेगा, दस पंद्रह रोज हैं उनका सम निकालेगा, एवरेज उन सभी का एवरेज निकालेगा, काउंट टोटल नंबर काउंट करके बताएगा, उसमें से मिनिमम वैल्यू क्या है, मैक्सिमम वैल्यू क्या है, ये functions बताएंगे, ठीक है। These functions are commonly used with the group by clause. Generally आप ग्रुप बाय के साथ यूज करते हैं, लेकिन जरूरी नहीं है, आप बिना ग्रुप बाय के भी यूज कर सकते हैं, ठीक है। इसी तरीके से बात करेंगे that have the same value in a specified column and perform calculation on each group. तो ये जो बात हो रही है वो ग्रुप बाय की हो रही है और ग्रुप बाय अपने चैप्टर नंबर सेवन में है।
एग्जाम्पल मैं आपको अभी थोड़ा सा बता ही चुका हूँ। जैसे अगर आप देखें तो सपोज मेरे पास यहाँ एक एग्जाम्पल है, एक टेबल है मेरे पास, और इस टेबल का नाम मैंने यहाँ पर मान लो रखा हुआ है कि एक एम्प्लॉयज़ नाम की टेबल है, ठीक है, एक टेबल है, इसका नाम क्या है, एम्प्लॉय। इसमें क्या क्या है आपके पास, एम्प्लॉय आईडी है, फर्स्ट नेम है, सैलरी है। अगर मैं यहाँ पर किसी एक रो पे काम करना चाहता हूँ, सपोज कि इस विनय को मैं अपर केस में कन्वर्ट करना चाहता हूँ, तो दोस्तों ये एक रो में कन्वर्ट हो रहा है, वैसे ये भी एक रो में, एक रो में, एक रो में, एक रो में, तो ये सारे क्या हो जाएंगे, सिंगल रो। लेकिन मैं इस सैलरी के ऊपर, टोटल सैलरी जो है इसके ऊपर अगर कुछ काम करना चाहता हूँ, कुछ कैलकुलेशंस करना चाहता हूँ, तो मेरे पास क्या हो जाएगा, यहाँ पर कुछ एग्रीगेट Functions हो जाएंगे, जैसे कि सम। तो मैं लिखता हूँ सम, ठीक है, यानी कि सेलेक्ट लिखता हूँ, सेलेक्ट के बाद लिखता हूँ सम ऑफ सैलरी। तो ये जितनी भी सैलरी है इन सभी का सम आएगा और यहाँ ऊपर जो है लिखा आएगा टोटल सैलरी फ्रॉम एम्प्लॉय। तो एम्प्लॉय टेबल में से जो भी सैलरी है सभी का सम कितना है ये बताएगा। एवरेज फंक्शन उसका एवरेज निकाल के बता देगा, काउंट फंक्शन उसका काउंट बता देगा, मैक्स फंक्शन उसमें से मैक्सिमम जो नंबर है, जैसे अगर आप देखेंगे तो इसमें से सबसे ज़्यादा नंबर ये वाला है, और मिनिमम क्या कर देगा, इसमें से सबसे जो कम है जो कि 5000 है, तो ये आपको डिस्प्ले कर देगा। इसी टाइप से, हालांकि इसको मैं आपको आगे बताऊंगा, नेक्स्ट चैप्टर में हम लोग देखेंगे। इसी टाइप से अगर मैं आपसे कहूँ तो मैंने आपसे कहा था कि दो टाइप के Functions होते हैं, एक इनबिल्ट जो हमको मिलते हैं या इसको बिल्ट इन भी कहते हैं, और दूसरा अपने पास होता है यूजर डिफाइंड फंक्शन जो हम हमारे रिक्वायरमेंट के हिसाब से क्रिएट करते हैं अपने कंप्यूटर पे। तो दोस्तों you can create your own custom function in MySQL using create function statement. आपको क्या लिखना पड़ता है, आप लिखते हैं क्रिएट फंक्शन, फिर फंक्शन का नाम, उसके अंदर कितनी आर्ग्यूमेंट पास होगी, वो फंक्शन क्या रिटर्न करेगा, वो आप सब बताते हैं। फिर बिगिन लिखने के बाद आप ये बताते हैं फंक्शन क्या काम करेगा, लास्ट में क्या रिटर्न करेगा, वो फंक्शन आपका एंड हो चुका होता है। तो ये जो आप देख रहे हैं ये आपके पास एक एग्जाम्पल है कि आप MySQL में कैसे Functions खुद क्रिएट कर सकते हैं। तो यहाँ पर बस वही सारी चीज़ें हैं कि पैरामीटर क्या लेके जाएगा, क्या परफॉर्म करेगा, क्या रिटर्न करेगा, वो सारी चीज़ें हमको अपने हिसाब से यहाँ बतानी होती है। तो जो ये यूजर डिफाइंड फंक्शन है हमारे कोर्स में है ही नहीं, तो हम इसके बारे में कोई बात नहीं करने वाले हैं। नेक्स्ट हम लोग बात करेंगे दोस्तों, जो मैं आपको कह रहा था कि Functions आपके पास तीन अलग अलग टाइप के और हो जाएंगे जो कि सिंगल रो में है, जो आपके पास है टेक्स्ट, स्ट्रिंग और फंक्शन। जो टेक्स्ट है या फिर आप इसको स्ट्रिंग भी कह सकते हैं, तो टेक्स्ट या स्ट्रिंग Functions आपके पास है। इसमें देखिए अलग अलग टाइप के फंक्शन है, जैसे आस्की। आस्की फंक्शन क्या काम करते हैं, रिटर्न्स the ASCII value. यानी कि मैं अगर आपसे कहता हूं कि एक आस्की नंबर मैंने यहाँ पे लिखा है ए, तो ये जो आपके पास ए है कैपिटल ए, इसकी एक आस्की होती है 65। इसका मतलब क्या है कि जो कीबोर्ड में हमारी कीज होती है उन सभी का अपना एक नंबर होता है। तो कैपिटल ए का नंबर होता है 65, इसको अपन कहते हैं इसकी आस्की।
ऐसे ही जो कैपिटल बी होता है इसको हम कहते हैं 66, कैपिटल सी को हम कहते हैं 67 और ऐसे ही दोस्तों जो हमारे पास कैपिटल जेड है उसको हम लोग कहते हैं यहाँ पर 97, इन सॉरी 90, ठीक है। इसी टाइप से जो आपके पास में स्मॉल ए है इसको हम लोग कहते हैं 97, स्मॉल बी जो है उसको हम कहते हैं 98 और ऐसे ही जाते हुए जो स्मॉल जेड हमारे पास होता है इसको हम कहते हैं 122। इसी तरीके से दोस्तों जो हमारे पास में नंबर्स होते हैं, ठीक है, 0 1 2, तो ये आपके पास शुरू हो जाता है 48, 49, 50 और ऐसे जो लास्ट आपके पास 9 आता है इसको हम कहते हैं 57। इसी टाइप से जो आपके पास स्पेस बार होता है कीबोर्ड का उसका नंबर होता है 32 और ऐसे बची हुई और भी बहुत सारी कीज होती है, उन सभी का भी अपने आप में कुछ नंबर होता है। तो अगर आप ये देखना चाहते हैं कि जो एक कैरेक्टर आप पास करते हैं उस कैरेक्टर का आपके पास में आस्की कोड क्या है, तो आप यहाँ पर लिखते हैं सेलेक्ट आस्की और ए, तो ये फंक्शन क्या रिटर्न कर देगा 65। ऐसे ही जो कैरेक्टर फंक्शंस है आपके पास, ये फंक्शन क्या करता है कि जो आपने इसको एक आस्की नंबर बताया है, ठीक है, 97, तो ये उसका क्या करेगा, उसका आस्की आपको उस आस्की का कन्वर्ट करके दिखाएगा कैरेक्टर। तो अगर आप दोस्तों यहाँ पर 97 लिखेंगे तो ये क्या दिखाएगा, स्मॉल ए। अगर आप यहाँ 98 लिखते हैं तो यहाँ आपको क्या दिखाएगा, स्मॉल बी। ऐसे अगर आप 99 लिखते हैं, आप यहाँ 100 लिखते हैं या आप 122 तक जाते हैं तो 122 पे क्या दिखा देगा ये आपको, स्मॉल जेड। अब इसमें एक चीज़ और है कि आपकी बुक में ये नहीं लिखा होगा यूजिंग आस्की, ठीक है, तो ये अगर नहीं लिखा हो सकता है कि पुराने वाले में जो पुराना आपके पास MySQL है उसमें आपका ये चल जाता था, लेकिन जो नए आप MySQL देखेंगे तो उसमें आपको ये बताना पड़ता है, यूजिंग आस्की लिखना पड़ता है। ऐसी दोस्तों अगर आप लेंथ निकालना चाह रहे हैं, जैसे कि मैंने यहाँ लिखा है हेलो, तो हेलो की लेंथ कितनी है, 5 कैरेक्टर है, तो ये रिटर्न क्या कर रहा है आपको 5। ऐसे ही एक फंक्शन है आपके पास कैर अंडरस्कोर लेंथ, वो भी सेम काम करेगा और लेंथ फंक्शन ये भी सेम काम करेगा। तो ये आपको थोड़ा समझ में आ गया होगा। अब इसी को थोड़ा सा मैं आपको प्रैक्टिकली करके दिखा देता हूँ। तो दोस्तों इसके लिए मैं यहाँ पर क्या कर लेता हूँ, मैं जाकर के स्टार्ट कर लेता हूँ। अ, मैं थोड़ा सा एक बार कुछ चीज़ों पे आ जाता हूँ, ठीक है, और फिर हम लोग इसको एक बार कॉपी पेस्ट करके ही देखेंगे। दोस्तों ये जो मैं कंटेंट यहाँ से कॉपी कर रहा हूँ जिससे कि हमारा टाइम थोड़ा सा बच जाए, मैं सिंपल से जाके लिखता हूँ सेलेक्ट आस्की ऑफ ए, ये क्या कर देगा आपको रिटर्न कर देगा 65। इसी टाइप से अगर मैं यहाँ जाकर के लिख देता हूँ ये कैरेक्टर, ठीक है, आप जो भी यहाँ पर कैरेक्टर पास कर देंगे, जैसे 97 कर रहे हैं तो स्मॉल ए आ जाएगा, और अगर आप यहाँ पर 65 पास कर रहे हैं तो ये कैपिटल ए आपको दे देगा। इसी टाइप से अगर आप यहाँ पर जाकर के लिख देते हैं सपोज कि 90, तो ये आपको क्या दिखाएगा यहाँ पर जेड, ठीक है। इस तरीके से आपके सामने आप आस्की का कोई भी आस्की नंबर पास करके उसका एक कैरेक्टर ले सकते हैं।
इसी टाइप से दोस्तों मैं यहाँ से लेना चाह रहा हूँ लेंथ, ठीक है। तो हम यहाँ पर जो है वो इस तरीके से लेंथ बताना चाह रहे हैं कि सपोज एक स्ट्रिंग है, मैं अपना ही नाम लिख देता हूँ लाइक सुरेन, और इसकी जो लेंथ है वो कितनी है, कितने कैरेक्टर है, पाँच कैरेक्टर है, ठीक है। तो आप केयर लेंथ भी लिख सकते हैं और इसी टाइप से दोस्तों आप यहाँ पर लेंथ भी लिख सकते हैं, सेम आउटपुट आपके सामने आएगा। तो नंबर ऑफ कैरेक्टर्स उसमें कितने हैं। इनफैक्ट दोस्तों अगर मैं आपको बताऊं तो स्पेस भी अपने आप में एक आ, कह सकते हैं कि आ, एक साइज ऑक्यूपाई करेगा। जैसे मैं यहाँ जाकर के कुछ और लिख देता हूँ, ठीक है, मैं लिख देता हूँ हेलो और फिर लिख देता हूँ वर्ल्ड, इसके बीच में मैंने एक स्पेस भी दिया है तो उसको इंक्लूड कर लेगा, ठीक है। ऐसे ही अगर हम नेक्स्ट यहाँ पर देखें तो अपने पास आता है कॉन्केटिनेट। कॉन्केटिनेट क्या काम करता है दोस्तों कि दो स्ट्रिंग्स को एक साथ जोड़ता है, ठीक है। तो जैसे अगर हम यहाँ पर देखें तो मेरे पास एक स्ट्रिंग है, सपोज किसी का नाम, सपोज किसी का नाम है रवि, ठीक है, और रवि के बाद मैं यहाँ लिखना चाह रहा हूँ कुमार, ठीक है। तो रवि कुमार दो अलग अलग स्ट्रिंग्स हैं, इन दोनों को अगर आप जोड़ना चाहते हैं, कॉन्केटिनेट करना चाहते हैं, तो आप देखेंगे रवि कुमार आएगा और बीच में स्पेस भी नहीं आ रहा है। अगर आप इसमें स्पेस भी डालना चाहते हैं तो फिर आपको यहाँ पर मैनुअली यहाँ एक स्पेस मेंटेन करना पड़ेगा। आप देखेंगे इसके बीच में आपको एक स्पेस देखने को मिल गया है, तो आपने यहाँ पर एक स्पेस डाला है। इसी टाइप से एक फंक्शन होता है दोस्तों in S T R. In S T R function क्या काम करता है कि जो आप यहाँ पर एक स्ट्रिंग लिखते हैं, जैसे कि मैं यहाँ पर लिख रहा हूँ कॉर्पोरेट फ्लोर और इसमें मैं ढूंढ रहा हूँ ओ आर, तो देखिए ओ आर कहाँ है, एक आपके पास ओ आर ये रहा, दूसरा ओ आर ये रहा और तीसरा ओ आर आपके पास ये रहा। तो ये क्या करेगा, जो सबसे पहले आपके पास अकरेंस होगा, सबसे पहले जहां पर ओ आर आएगा उसका एड्रेस आपको रिटर्न करता है इन एस टी आर, यानी कि इन स्ट्रिंग। इस स्ट्रिंग में क्या ये दूसरी वाली सब स्ट्रिंग है या नहीं है, तो ये आपको दिखा रहा है टू, मतलब सेकंड कैरेक्टर पे आपको यहाँ पर ओ आर देखने को मिल रहा है। इसी टाइप से दोस्तों आपके पास आता है लोकेट। लोकेट भी यही लगभग काम करता है, इसमें बस थोड़ा सा हम लोग यहाँ चेंज करके देख सकते हैं। जैसे इसमें क्या होता है कि कॉर्पोरेट फ्लोर में और ढूंढ रहे हैं तो ढूंढने वाला बाद में लिखते हैं, जबकि इसमें क्या है कि किसको ढूंढना है और किस में ढूंढना है, ठीक है। तो वर्ल्ड हमको ढूंढना है हेलो वर्ल्ड में, वो कहाँ मिल रहा है, सेवेंथ पोजीशन पे। दोनों में बस एक छोटा सा फर्क है लोकेट और इन एस टी आर में, कि इन एस टी आर में क्या है, पहले वो मेन स्ट्रिंग लिखी जाती है और बाद में सब स्ट्रिंग लिखी जाती है, जबकि लोकेट में क्या होता है, पहले सब स्ट्रिंग लिखते हैं और वो मेन स्ट्रिंग जिसमें आप ढूंढ रहे हैं वो बाद में लिखते हैं। ऐसे ही नेक्स्ट अगर हम देखें तो हमारे पास आता है एल केस। एल केस का मतलब क्या होता है कि आप अपने स्ट्रिंग को लोअर केस में कन्वर्ट कर सकते हैं। जैसे कि मैं यहाँ पर एक मिक्स केस में लिख देता हूँ, वैसे मैं अपना ही नाम लिख देता हूँ S U R E L, mix है, लेकिन मैं इसको लोअर केस में कन्वर्ट करना चाहता हूँ। सपोज कि मैं इस कैरेक्टर को भी और इस कैरेक्टर को भी मैं कैपिटल में लिख देता हूँ, तो मैंने एक मिक्स केस में लिखा है, लेकिन कंप्लीट मुझे इसको लोअर केस में बदलना है।
आप लोअर केस में कन्वर्ट कर सकते हैं। अब लोअर के साथ साथ दोस्तों आप यहाँ पर एल केस भी लिख सकते हैं। तो यही फंक्शन मैं फिर से जाके लिख देता हूँ एल और मैं जाके लिख देता हूँ केस, ठीक है। तो एल केस में भी आपके पास, ठीक है, तो मैं इसको एक बार वापस जा करके लिख देता हूँ एल केस, ठीक है। आप देखेंगे वही आपके सामने रिजल्ट आपके सामने आ रहा है जैसा कि उसमें लोअर में आ रहा था। इसी टाइप से दोस्तों आप यहाँ पर अपर को भी यूज़ कर सकते हैं, जैसे अभी हमने लोअर देखा था, हम यहाँ पर अपर में लिख सकते हैं, तो जो हेलो लिखा है वो इसको अपर केस में कन्वर्ट करके दिखा देगा। और आप अपर की जगह दूसरा क्या लिख सकते हैं, यहाँ पर यू केस भी लिख सकते हैं, तो यू केस ये भी अपना चलेगा, सेम टू सेम काम करेगा, जैसे अपर जैसे यू केस वैसे ही जैसे लोअर और एल केस था। नेक्स्ट है आपके पास यहाँ पर फंक्शन जिसका नाम है आपके पास लेफ्ट। लेफ्ट क्या करता है कि आपकी जो स्ट्रिंग है आपने जो पास करी है, जैसे कि मैं यहाँ जाके लिख देता हूँ कंप्यूटर, ठीक है। अब कंप्यूटर में मुझे लेफ्ट साइड से दो करेक्टर, तीन करेक्टर, चार करेक्टर चाहिए, तो मैं सपोज तीन ले लेता हूँ। तो लेफ्ट साइड से तीन करेक्टर कौन से आएंगे, सी ओ एम। ये आपको समझ में आ गया होगा। ऐसे ही हम राइट साइड में भी ले सकते हैं, अगर लेफ्ट की जगह मैं यहाँ जाके लिख देता हूँ राइट, ठीक है। तो राइट साइड से आपको तीन करेक्टर चाहिए, आपको क्या मिल जाएगा, टी ई आर। तो ऐसे कुछ फंक्शंस के नाम है दोस्तों, ये आप साथ साथ में लिखते भी रहेंगे तो बेस्ट रहेगा। नेक्स्ट अगर हम यहाँ पर बात करें तो अपने पास आता है एल ट्रिम। एल ट्रिम क्या करता है, लेफ्ट साइड से आपके जो भी स्पेसेस है इस स्ट्रिंग में, ठीक है, जैसे कि मैंने यहाँ एक, एक इस लिखा है इतने सारे स्पेस, और फिर जाकर के मैं किसी का नाम लिख देता हूँ, जैसे कि सपोज मैं लिख देता हूँ वंशिका, और उसके बाद में अपने पास भले स्पेस है या नहीं, लेकिन मैं दोस्तों लेफ्ट साइड वाले अगर जो स्पेसेस है उसको मैं हटाना चाहता हूँ तो आप देखेंगे इतने सारे स्पेसेस थे उसको हटा दिया है वंशिका, यहाँ आप देख रहे हैं, ठीक है। इसी टाइप से हमारे पास एल, यहाँ पर जैसे एल ट्रिम होता है वैसे ही हमारे पास अगर राइट साइड से स्पेसेस हटाने हैं तो हम यहाँ पर क्या यूज़ करते हैं, आर ट्रिम. अब ये लेफ्ट साइड के तो एज it is रखेगा, लेकिन राइट साइड वाले हटा देगा, ठीक है। तो यहाँ पर इतना सारा स्पेसेस था, लेकिन इसने क्या करा कि लेफ्ट साइड वाले तो सारे रखे, लेकिन राइट साइड वाले जो स्पेसेस थे वो सारे इसने रिमूव कर दिए। इसी टाइप से एक और फंक्शन आपके पास होता है जिसका नाम है ट्रिम। ट्रिम क्या करता है, लेफ्ट और राइट दोनों साइड से ही हटा देता है। तो आप देख रहे होंगे कि इसमें आगे इतने स्पेसेस हैं, ठीक है। इसी टाइप से इसने आगे और पीछे दोनों के स्पेसेस हटा दी, जैसे उसकी इंडेक्सिंग को देख करके भी आप थोड़ा सा आइडिया ले सकते हैं, ठीक है। तो ये था एल ट्रिम, आर ट्रिम और दूसरा आपके पास ट्रिम। अब आपके पास आता है यहाँ पर सब स्ट्रिंग। सब स्ट्रिंग यूज कर सकते हैं, सब एस टी आर यूज कर सकते हैं और मिड भी यूज कर सकते हैं। इसमें क्या है कि आप ये बताते हैं कि इस स्ट्रिंग में से कहाँ से आपको कुछ कैरेक्टर चाहिए और नंबर ऑफ कैरेक्टर कितने चाहिए। ये बिल्कुल वैसे ही है जैसे कि अभी हम लोग लेफ्ट और राइट देख रहे थे, बट एक छोटा सा डिफरेंस है।
सब स्ट्रिंग में जैसे कि मैंने आपको अभी यहाँ पर लिख के दिखाया था कंप्यूटर, ठीक है, तो मैं लिख देता हूँ कंप्यूटर। और जैसे आप यहाँ पर क्या करते हैं, लेफ्ट से तीन करेक्टर ले रहे थे, लेकिन मैं क्या कर रहा हूँ थर्ड से शुरू करके, मतलब मैं वहाँ पे क्या बोल रहा था कि लेफ्ट साइड से तीन करेक्टर चाहिए, लेकिन अब मैं कह रहा हूँ कि मुझे सब स्ट्रिंग में जो स्टार्टिंग से थर्ड करेक्टर है वहां से मुझे कुल मिलाकर के पांच करेक्टर चाहिए। तो देखेंगे आप यहाँ पर ये आ चुका है थर्ड पोजीशन जो भी आपके पास थी M P U T E, इतना आपके पास आया है, ठीक है। तो सब स्ट्रिंग इस तरीके से आप यहाँ पर यूज कर सकते हैं। आपको दूसरी स्ट्रिंग भी डालना चाहते हैं तो वो भी लिख सकते हैं, जैसे मैं लिख देता हूँ कि सुरेन, ठीक है, और यहाँ से मैं लेना चाह रहा हूँ कि सेकंड पोजीशन से, और मैं लेना चाह रहा हूँ केवल दो कैरेक्टर, तो ये आपको क्या दिखाएगा you are, मतलब सेकंड पोजीशन से नंबर ऑफ कैरेक्टर्स आपको कितने चाहिए वो आप बताते हैं सब स्ट्रिंग से। यही का यही काम दोस्तों आप यहाँ पर सब एस टी आर से भी कर सकते हैं। जैसे सब स्ट्रिंग होता है सेम टू सेम आपके पास सब एस टी आर है। हेलो वर्ल्ड में थर्ड पोजीशन से टोटल नंबर ऑफ कैरेक्टर आपको पाँच चाहिए, तो ये आपके सामने उसका आउटपुट आ चुका है। ऐसे ही आपके पास एक और है that is repeat. Repeat का काम क्या होता है दोस्तों कि आप यहाँ पर कुछ लिखते हैं और ये जैसे मैंने हेलो लिखा है इसको आप तीन बार, पांच बार, दस बार, जितनी बार लेना चाहें उतनी बार ले सकते हैं। इसके बाद मैं एक स्पेस और लगा देता हूँ, थोड़ा अच्छा दिखेगा। तो मैंने क्या करना है, हेलो को पांच बार रिपीट करना चाहता हूँ, ठीक है, तो ये पांच बार रिपीट हो चुका है। इसी टाइप से दोस्तों नेक्स्ट है आपके पास में वो है कोट। कोट क्या काम करेगा कि जो आप इसमें स्ट्रिंग पास करते हो उसके ऊपर ये जैसे सिंगल कोटेशन आती है, ये कोटेशन लगा करके आपके आउटपुट में आपको दे देगा। तो कोट मतलब बेसिकली कोटेशन के लिए आप यहाँ पर इसको यूज कर सकते हैं। I hope दोस्तों सारे फंक्शंस आपको अच्छे से समझ में आ रहे होंगे। इसी टाइप से नेक्स्ट है आपके पास रिप्लेस। रिप्लेस का क्या काम होता है कि जब आप एक स्ट्रिंग पास करते हैं, जैसे कि सपोज मेरे पास हेलो वर्ल्ड लिखा है, इस हेलो वर्ल्ड में वर्ल्ड की जगह मैं MySQL लिखना चाहता हूं, तो इसका आउटपुट क्या आ जाएगा, हेलो वर्ल्ड नहीं आकर के क्या आएगा, हेलो MySQL, ठीक है, इस तरीके से। तो मैंने क्या कर दिया है, इस वर्ल्ड को रिप्लेस कर दिया है MySQL से, ठीक है। इसी टाइप से नेक्स्ट अगर हम देखें तो हमारे पास आते हैं S T R C M P. S T R C M P का क्या काम है दोस्तों, अच्छे से देखिएगा। जैसे कि मेरे पास एक स्ट्रिंग है, ठीक है, मेरे पास एक स्ट्रिंग है जिसमें लिखा है मैंने बस, ठीक है, और एक और स्ट्रिंग है इसमें मैंने लिख दिया बी यू एस बस। अब ये दोनों स्ट्रिंग इक्वल है, बस बस तो एक ही है, तो आप इसको चलाएंगे तो ये क्या कर रहा है, आपके इन दोनों बस के बीच का डिफरेंस कितना है, जीरो। लेकिन अगर आपने दोस्तों बस की जगह यहाँ कुछ और लिख दिया, लाइक आपने बॉय लिख दिया, तो इस केस में क्या करेगा, ये आपको बताएगा कि फर्स्ट स्ट्रिंग या सेकंड स्ट्रिंग दोनों में से लार्जर कौन है।
तीन इसके आउटपुट या आंसर्स आते हैं, या तो आएगा माइनस वन या आएगा जीरो या आएगा ये केवल यानी कि प्लस वन। तो अभी हम लोग यहाँ पर देखेंगे तो दोस्तों आपके पास आ रहा है वन। इसका मतलब क्या है कि ये जो आपके पास में आस्की है B U S B O Y, तो ये क्या करेगा, यू और ओ आपस में इनको कंपेयर करेगा। यू की आस्की और ओ की आस्की जो होती है यानी कि दोनों के कैरेक्टर्स को अगर अपन देखें तो ये क्या करेगा, ये दिखा रहा है कि आपके पास में वन दे रहा है, मतलब दोनों में डिफरेंस तो है। अब इसमें क्या है कि वो फर्स्ट स्ट्रिंग जो है आपके पास लार्जर है, ठीक है। इसी टाइप से अगर बाय the way मैं यहाँ पर जाकर के लिख देता हूँ बी यू एस और इसमें जाकर लिख देता हूँ बी ओ वाई, ठीक है। इस केस में देखें तो भी आपको क्या दिखा रहा है बी, क्योंकि ये बेसिकली अपर केस और लोअर केस को इग्नोर कर रहा है। लेकिन अगर आप यहाँ पर जाकर के लिख देते हैं, जैसे मैं लिख देता हूँ गर्ल्स, ठीक है, तो अगर आप अब देखें तो आपको क्या दिखा रहा है माइनस वन, मतलब इससे ये वाली स्ट्रिंग अब लार्जर हो गई है। बी आपका बाद पहले आता है और जी आपका बाद में, तो जी का आस्की जो है वो ज़्यादा है। इस केस में क्या दिखा रहा है कि जो आपकी सेकंड स्ट्रिंग है वो लार्जर है, और पहले वाले में क्या दिखा रहा था कि जो आपकी फर्स्ट स्ट्रिंग है यानी कि बी नहीं, ओ और यू को देखेंगे तो यू बड़ा होता है, बड़ा इन द सेंस पहले आपके पास में ओ आएगा बाद में आपके पास यू आ रहा है, तो यू जो है उसका आस्की कोड आपका बड़ा होता है। इस तरीके से आप यहाँ पर कंपेयर कर सकते हैं स्ट्रिंग को कि कौन सी स्ट्रिंग आपकी लार्जर है। नेक्स्ट है आपके पास दोस्तों रिवर्स। रिवर्स का मतलब क्या होता है कि जो भी आप एक स्ट्रिंग पास करते हैं वो उसको उल्टा करके दे देगा। जैसे हेलो है तो ओ एल एल ई एच इस टाइप से आपको ये रिटर्न कर देगा रिवर्स फंक्शन। ऐसी दोस्तों एक स्पेस फंक्शन होता है और ये क्या करता है कि बीच में स्पेस डाल के दिखा देगा आपको। जैसे अगर आप यहाँ पर देख रहे हो तो अभी क्या है कि स्पेसेस नहीं है, लेकिन आप एंटर करके देखें तो ये यहाँ पर one two three four five पाँच स्पेसेस इसको निकाल करके दे देता है। तो स्पेस फंक्शन क्या करता है, स्पेस आपको रिटर्न कर। आज मैं आपको बताने वाला हूँ Numeric Functions क्या होते हैं और कौन कौन से Functions होते हैं, इसको कैसे आप यूज कर सकते हैं। सबसे पहले हम लोग यहाँ पर बात कर लेते हैं दोस्तों कि ये Functions जो होते हैं आपके पास में, यानी कि जो Numeric Functions आपके पास होते हैं, ये आपके लिए मैथमेटिकल ऑपरेशंस परफॉर्म करते हैं। जो भी आपका न्यूमेरिकल डेटा है उसके ऊपर बेसिकली ये काम करते हैं। और इसकी कुछ एग्जाम्पल्स अगर हम लोग देखें तो अपने पास आता है जैसे कि ए बी एस है, जैसे कि सील या सीलिंग है, जैसे आपके पास फ्लोर है, ऐसे बहुत सारे Functions हम लोग अभी यहाँ डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ कि जो ए बी एस फंक्शन है वो क्या काम करता है। ए बी एस का मतलब होता है अगर आपने माइनस फाइव लिखा है या फिर आपने फाइव लिखा है, वो दोस्तों माइनस वाला सिंबल जो है वो हटा देता है। जैसे अगर मैंने माइनस थ्री लिख दिया तो ये माइनस हटा करके रिटर्न क्या कर देगा थ्री। अगर मैंने माइनस सिक्सटी फाइव लिख दिया या सिक्सटी एट लिख दिया तो ये माइनस का साइन हटा देगा। तो ये Functions क्या करता है, returns the absolute value. Absolute value मतलब जो नेगेटिव वैल्यू हटा देगा, नेगेटिव साइन हटा करके रिटर्न कर देगा। ऐसे ही सील फंक्शन या दूसरे और भी Functions है जिसको हम लोग एक एक करके डिस्कस करते हैं। दोस्तों सबसे पहले मैं यहाँ आपको बता देता हूँ कि जो हमारे पास में Functions हैं, ठीक है, तो हम लोग यहाँ पर Functions जाके देख लेते हैं। सबसे पहले अपने पास है ए बी एस।
मैं इस एबीएस को यहाँ पर एग्जीक्यूट करके दिखा देता हूँ और रन करके दिखा देता हूँ। इसमें हमने क्या लिखा है, माइनस टेन, तो ये रिटर्न क्या कर देगा, टेन। अगर आपने इसमें पॉजिटिव टेन डाल दिया तो भी ये आपको टेन ही रिटर्न करेगा। अगर आप इसके अंदर माइनस फाइव लिखेंगे तो फाइव दे देगा, और अगर आप यहाँ पर खाली फाइव लिखेंगे तो दोस्तों ये भी आपको फाइव ही देने वाला है। तो ये क्या करता है, केवल माइनस का जो साइन है वो हटा देता है। इसी टाइप से नेक्स्ट आपके पास फंक्शन है वो है सील। सील का मतलब क्या होता है कि एक होता है सील, एक होता है फ्लोर। सील मतलब ऊपर की तरफ, फ्लोर मतलब नीचे की तरफ। अगर कोई वैल्यू दोस्तों आपकी, ठीक है, पॉइंट के बाद अगर आपके पास वन भी है तो उसको अपग्रेड कर देगा, मतलब 4.1 को ये 5 में कन्वर्ट कर देगा। अगर हम इसको चला के देखें तो दोस्तों मैंने क्या लिखा है 4.1। अगर बाय the way ये 4.0 होता तो, तो ये रिटर्न क्या करता 4। लेकिन अगर इसके बाद आपने 0.1 भी लगा दिया या भले आपने 0.9 भी लगा दिया, कुछ भी लगा दिया हो, तो ये आपको रिटर्न क्या करेगा, 5 ही रिटर्न करेगा। कहाँ तक रिटर्न करेगा 5, यहाँ पर आप जब तक 9 नहीं लगा देते, ठीक है। और इसी तरीके से आपके पास जैसे सील है, आप सील की जगह दोस्तों यहाँ फंक्शन यूज कर सकते हैं सीलिंग को भी। सील और सीलिंग एक जैसा ही काम करते हैं। तो मैं यहाँ जाके लिख देता हूँ सीलिंग, ये भी आपको सेम वही आउटपुट दे रहा है। इसी टाइप से दोस्तों नेक्स्ट है आपके पास फ्लोर। फ्लोर क्या करता है, उसको नीचे की तरफ लेके आएगा। जैसे 4.9 है तो भी ये आपको 4 ही देने वाला है, ठीक है। तो फ्लोर क्या करता है, नीचे राउंड डाउन करता है, और जबकि आपके पास सील क्या करता है, राउंड अप करता है। चाहे भले पॉइंट के बाद कितनी भी वैल्यू हो अप कर देगा सील, और डाउन करने के लिए आपके पास फंक्शन का नाम क्या है, फ्लोर, ठीक है। इसी टाइप से नेक्स्ट अगर हम बात करें तो हमारे पास आता है राउंड। क्या नाम है, राउंड। राउंड जो है दोस्तों ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसके मैं आपको बहुत सारी वैरायटी दिखाने वाला हूँ। जैसे अगर आप देखेंगे तो 4.567,2, तो ये क्या करेगा, पॉइंट के बाद दो वैल्यू लेगा। इस टू का मतलब क्या है कि पॉइंट के बाद आपको कितनी वैल्यू चाहिए, तो यहाँ हमको चाहिए दो वैल्यू, तो 5 और 6। इस केस में क्या करेगा, जो 7 है उसको हटा देगा, और जो आपका 7 हट जाएगा तो ये क्या करेगा, राउंड अप होगा और ये 5 6 की जगह हो जाएगा 5 7। इसी तरीके से अगर आपके पास यहाँ पर दोस्तों 8 होता तो क्या देता आपको यहाँ पर, क्योंकि नेक्स्ट क्या है 7 है तो राउंड अप करेगा, 8 की जगह क्या बन जाएगा, ये 9 बन जाएगा। इसी टाइप से अगर हम यहाँ पर जाकर के लिख देते हैं 6 8 और यहाँ लिख देते हैं सपोज 2, तो ये क्या है, क्योंकि 5 से कम है, 5 से कम है तो वो फिर 6 8 ही रहने वाला है। इसी टाइप से अगर मैं इसको 5 कर देता हूँ तो 5 या 5 से बड़ा जब हटेगा तो 6 8 का क्या बना देगा ये 6 9, ठीक है। इसी टाइप से जैसे मैं आपको भी कह रहा था कि आप पॉइंट के बाद कितनी वैल्यू लेना चाह रहे हैं, 2। अगर मैं यहाँ बाय the way 1 लिखता हूँ तो क्या करेगा, पॉइंट के बाद एक वैल्यू लेगा। अब ये 6 8 की जगह क्या कर देगा, 7 कर देगा। इसी टाइप से अगर आप इसको 0 कर देते, जीरो का मतलब क्या हो गया कि आपको पॉइंट के बाद तो कोई नंबर चाहिए ही नहीं, तो 4.685 जो आपके पास नंबर है, अब आगे का जो नंबर है वो पाँच या पाँच से ज़्यादा है, जैसे ये वाला जो नंबर है सिक्स, वो पाँच या पाँच से ज़्यादा है, इसलिए दोस्तों ये इस फोर को राउंड अप कर देगा फाइव के साथ। ठीक है, ये आपको समझ में आएगा। एक दो और एग्जांपल दिखा देता हूँ। सपोज मैंने यहाँ लिखा है थर्टी फोर और यहाँ जाकर के लिख दिया है मैंने सपोज की टू एट नाइन और मुझे पॉइंट के बाद कोई वैल्यू नहीं चाहिए, तो थ्री फोर तो आएगा आपके पास, पॉइंट के बाद आपके पास जो नंबर है, क्योंकि नंबर हमको चाहिए नहीं। तो अगर नेक्स्ट नंबर आपके पास में क्या है पाँच या पाँच से ज़्यादा, तब तो दोस्तों थ्री फोर क्या बन जाएगा थ्री फाइव, लेकिन यहाँ पर अपने पास नेक्स्ट नंबर क्या है टू है, टू की वजह से ये क्या रहेगा आपके पास थ्री फोर ही रहने वाला है। और इसी तरीके से दोस्तों जैसे हम लोग वन कर रहे थे, जैसे हम जीरो कर रहे थे, ये माइनस वन भी कर सकता है। माइनस वन क्या कर देगा कि ये जो थ्री फोर है इसको, इस फोर को अब ये क्या करेगा, या तो ऊपर या नीचे, क्योंकि चार है तो इसको चौंतीस का क्या बना देगा तीस, है ना, तो थर्टी फोर को इसने क्या बना दिया है थर्टी। इसी टाइप से अगर बाय the way आपके पास यहाँ पर माइनस वन की जगह आप माइनस टू लगाते हैं दोस्तों ये क्या करेगा, इस थ्री को यानी कि थर्टी फोर को भी डाउन कर देगा। ठीक है, और अगर बाय the way आपके पास यहाँ पर नंबर लिखा होता सपोज कि फिफ्टी सिक्स, ठीक है, और अगर आप अब देखें तो ये क्या कर देगा माइनस टू उसको अपग्रेड कर देगा हंड्रेड में। ठीक है, तो पॉइंट के बाद या पॉइंट से पहले अगर कोई भी नंबर जहां आप जा रहे हैं वहां पर अगर दोस्तों पाँच या पाँच से ज़्यादा है तो ऊपर जाएगा, और अगर पाँच से कम है तो दोस्तों वो नीचे की तरफ आ जाएगा, यानी राउंड अप होगा या फिर राउंड डाउन आपके पास होगा। इसी टाइप से अगर हम यहाँ पर नेक्स्ट बात करें तो अपने पास आता है ट्रंकेट। ट्रंकेट और राउंड जो है उसमें एक छोटा सा डिफरेंस है, हालांकि बहुत बड़ा डिफरेंस है। ट्रंकेट क्या करता है कि ये जो पॉइंट के बाद आपको दो नंबर चाहिए बस वो दो नंबर काट के आपको दे देगा, अब वो चाहे पाँच हो, पाँच से ज़्यादा हो या पाँच से कम हो। लेकिन राउंड क्या करता है कि पॉइंट के बाद जो भी आपके दो नंबर आपको चाहिए तो वो देगा, लेकिन वो राउंड अप या राउंड डाउन करके आपको देता है। तो ये जो है वो 4.567, अगर राउंड लिखा होता तो ये 57 आपको रिटर्न करता, लेकिन ये क्या कर रहा है, ये पॉइंट के बाद आपको दो वैल्यू चाहिए तो 56 ही आपको दे रहा है। क्या नाम है फंक्शन का, ट्रंकेट। ठीक है, इसी टाइप से नेक्स्ट एग्जांपल अपन देखना चाहते हैं तो इसके अंदर आपके पास क्या है कि आप इसको माइनस वन भी करके देख सकते हैं। माइनस वन में क्या हो जाएगा, ये 42 है तो ये आपको क्या कर रहा है माइनस वन, यानी कि इसको राउंड अप करके ये ट्रंकेट करके आपको दे रहा है। ठीक है, तो इस तरीके से आप ट्रंकेट कर सकते हैं, मतलब बयालीस को भी हटाना चाह रहा है तो यहाँ आप इसको ट्रंकेट कर सकते हैं। ऐसे ही आपके पास आते हैं साइन। साइन क्या होता है दोस्तों कि ये पॉजिटिव है, नेगेटिव है या जीरो है, ये बताता है। तो माइनस फाइव क्या है, नेगेटिव है, इसलिए क्या रिटर्न कर रहा है ये माइनस वन। अगर आप यहाँ पर पॉजिटिव का नंबर देते तो क्या बता देता प्लस वन, और अगर आप इसमें जीरो पास करते तो क्या रिटर्न कर देता जीरो। ठीक है, तो इस तरीके से पॉजिटिव है, नेगेटिव है, किस टाइप की वैल्यू उसका साइन बताता है। ऐसे ही दोस्तों आपके पास एक फंक्शन है पी ओ डब्ल्यू या पावर, दोनों ही फंक्शंस आप यूज कर सकते हैं।
मैं जाके लिखता हूँ power of two comma three, it means दो को तीन बार two into two into two आपके सामने देगा। ठीक है, तो ये आपको टू को तीन बार मल्टीप्लाई करा रहा है, two into two into two. इसी टाइप से जो आपने पावर किया है इसको आप पी ओ डब्ल्यू के साथ भी यूज कर सकते थे, यानी कि आप यहाँ पर जाकर के लिख सकते हैं टू को फाइव टाइम्स, तो ये आपको थर्टी टू दिखा देगा, like two into two into two into two into two, thirty two आपके सामने रिटर्न करेगा। एक होता है दोस्तों स्क्वायर रूट, जैसे सोलह है, सोलह का स्क्वायर रूट क्या होता है चार, ठीक है, आपको ये दिखा देगा। ऐसे ही अगर आप यहाँ पर जाकर के लिखते हैं वन फोर्टी फोर तो बारह दिखा देगा, आप यहाँ पर जाकर के लिखेंगे सौ तो दस दिखा देगा। ठीक है, तो स्क्वायर रूट निकालने के लिए आपके पास फंक्शन क्या है, एस क्यू आर टी। ऐसे ही पाई, हालांकि वही फालतू है, इतना कोई काम का है नहीं, पाई की वैल्यू आपको देता है बस सिंपल सा थ्री पॉइंट वन फोर। इसी टाइप से मोड, मोड आपके लिए थोड़ा इंपॉर्टेंट है, इसको अच्छे से देखिएगा। मोड का काम क्या होता है कि जो टेन डिवाइड बाय थ्री करता हूँ तो थ्री थ्री सा नाइन, पीछे रिमाइंडर क्या बच गया आपके पास वन, तो मोड फंक्शन क्या करता है, एक रिमाइंडर आपको देता है, यानी कि वन आपके सामने आया है। अगर दोस्तों मैं यहाँ पर ट्वेंटी नाइन में डिवाइड करता हूँ फाइव से, तो ये फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव, पीछे क्या बच जाएंगे चार, तो ये आपको चार दिखा देगा। इसी टाइप से अगर आपने यहाँ लिखा है सपोज कि मैं लिख देता हूँ ट्वेंटी सेवन और इसमें मैं करता हूँ तीन से, तो थ्री की टेबल में अगर ट्वेंटी सेवन आ रहा है, थ्री नाइन ज़ा, तो आपके सामने क्या आ रहा है जीरो। और अगर ये मैंने फोर किया है तो आपको क्या दिखा देगा, रिमाइंडर कितना बच जाएगा, थ्री बच जाएगा। तो कितना पीछे बच रहा है, ठीक है, वो आपको दिखाता है मोड फंक्शन। ऐसे ही मोड फंक्शन के बाद है आपके पास रैंड, यानी कि रैंडम फंक्शन है दोस्तों। ये जीरो से एक के बीच का कोई नंबर दिखाता है। आप जितनी बार चला करके देखेंगे, जैसे मैंने तीन बार चलाया तो दोस्तों इसमें दिखा रहा है जीरो पॉइंट सेवन टू, इसमें दिखा रहा है पॉइंट सिक्स फाइव, इसमें दिखा रहा है जीरो एट। तो ये मल्टीपल टाइम आप इसको जितना भी चलाएंगे ये सिस्टम क्लॉक के हिसाब से एक आपके पास जीरो से एक के बीच का एक रैंडम नंबर निकाल करके आपको दे देता है। इसी टाइप से नेक्स्ट अगर हम बात करें तो हमारे पास आता है ग्रेटेस्ट। ग्रेटेस्ट का मतलब क्या है कि ये जो नंबर आप यहाँ पर पास कर रहे हैं इसमें से सबसे बड़ा नंबर कौन सा है। जैसे मैं थर्टी टू लिख देता हूँ, इनमें से सबसे बड़ा नंबर कौन सा है तो दोस्तों वो है थर्टी टू। और लेकिन इसी टाइप से अगर आप चाहें तो आप यहाँ पर लिस्ट फंक्शन यूज कर सकते हैं और इसमें आप देखना चाहते हैं कि सबसे छोटा नंबर कौन सा है, तो कौन सा आपके पास वन है, इसलिए रिटर्न क्या कर देगा वन। आज हम लोग बात करेंगे यहाँ पर Date and Time Functions के बारे में। इससे पहले मैं आपको Numeric Functions और String Based Functions बता चुका हूँ। तो दोस्तों Date and Time Functions क्या होते हैं, ऐसे फंक्शंस होते हैं जिसके थ्रू आप डेट या फिर टाइम जो है उसके ऊपर आप कुछ ऑपरेशंस परफॉर्म कर सकते हैं। तो आज से अपना जो टॉपिक है उसका नाम क्या है, Date and Time फंक्शन, और इसको हम लोग एक एक करके डिस्कस करते हैं।
सबसे पहले हम लोग यहाँ बात कर लेते हैं दोस्तों कि यहाँ पर अपने पास एक फंक्शन है जिसका नाम है करंट डेट। करंट डेट क्या करता है? करंट डेट भी कह सकते हैं और सी यू आर डेट भी कह सकते हैं। ये फंक्शन जो है वो रिटर्न करता है आज की जो भी डेट होती है, तो मेरे सिस्टम की डेट यानी कि मेरे कंप्यूटर की जो भी डेट होगी वो मुझे ये रिटर्न करके देगा। चाहे आप यहाँ पर C U R date function use कर रहे हैं या फिर current underscore date function use कर रहे हैं। ऐसे ही आपके पास एक फंक्शन होता है जिसका नाम है सी यू आर टाइम, यानी कि ये भी क्या काम करता है, करंट टाइम जो है वो हमको रिटर्न करता है कि आज की डेट क्या है, आज का टाइम क्या है। अगर आप MySQL से पता करना चाहते हैं, Functions के थ्रू पता करना चाहते हैं, बेसिकली ये Functions ये सारे हम काम कहाँ लेते हैं जब हम कोई सॉफ्टवेयर यूज़ कर रहे होते हैं। मान के चलता हूँ कि सपोज कि मैं एक ऐसा सॉफ्टवेयर बना रहा हूँ जिसमें मुझे गाड़ी पार्किंग को लेकर के कुछ काम करवाना है, तो जो गाड़ी पार्क हुई है वो कितने तारीख को हुई है या कितने बजे हुई है, वो अगर आप टाइम स्टोर करवाना चाहते हैं अपने डेटाबेस में, तो दोस्तों वो आप फिर उसके लिए क्या यूज़ करेंगे, या तो करंट डेट या करंट टाइम, इस टाइप के Functions. हालांकि हमारे बुक में जो टॉपिक है वो केवल एक टॉपिक वाइज बताया गया है, लेकिन अगर आप जब एक बड़े प्रोजेक्ट पे काम करते हैं MySQL को लेकर के, तो फिर दोस्तों ये Functions आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल हो जाते हैं। जैसे मैं आपको पार्किंग का एक एग्जाम्पल दे रहा था, आपने कोई चीज़ बुक कराई है तो दोस्तों उसकी डेट क्या थी, वो टाइम क्या था जब आपने बुक कराया, तो वो सारी चीज़ें आप इन Functions के थ्रू यूज़ कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पर यही सारे के सारे Functions जो हैं एक एक करके यहाँ यूज़ करने वाला हूँ। सबसे पहले दोस्तों हम लोग यहाँ पर देख लेते हैं करंट डेट। इसके लिए C U R date function को भी दोस्तों हम लोग यहाँ यूज़ कर सकते हैं। तो मैं जाके लिखता हूँ select current date. Current date के लिए मैंने सी यू आर डेट लिखा है, तो भी दोस्तों ये आपको क्या दिखा रहा है, करंट डेट यानी इकतीस सात दो हज़ार चौबीस जो मेरे सिस्टम के हिसाब से आज की डेट है। तो इकतीस जुलाई दो हज़ार चौबीस ही आपको रिटर्न करता है। ऐसे ही दोस्तों अगर हम यहाँ पर बात करते हैं तो नेक्स्ट हमारे पास जो फंक्शन है उसका नाम है करंट अंडरस्कोर डेट। ठीक है, तो करंट अंडरस्कोर डेट में जब आप जाकर के ये फंक्शन यूज करेंगे, ये भी दोस्तों सेम आपको आउटपुट देगा, यानी कि इसमें भी आपको 31 जुलाई 2024 ही आपको दिखाता है। इसी टाइप से अगर हम यहाँ पर यूज करते हैं करंट टाइम, यानी कि select current time C U R time, तो दोस्तों ये करंट टाइम दिखाएगा, यानी कि दोपहर को चार बज के फोर्टी टू मिनट और थर्टी फाइव सेकेंड्स हुए हैं। और इसके लिए अगर आप चाहें तो यहाँ एक और फंक्शन होता है that is current underscore time, आप उसको भी यूज कर सकते हैं। ठीक है, ये भी आपको समझ में आ गया होगा करंट डेट के लिए और करंट टाइम के लिए C U R date, C U R time है, या फिर करंट अंडरस्कोर डेट और करंट अंडरस्कोर टाइम भी फंक्शन होता है। ऐसे ही दोस्तों अगर आप चाहें तो एक फंक्शन होता है नाउ. नाउ फंक्शन क्या काम करता है, ये आप करंट डेट के साथ साथ टाइम भी बता देता है। तो ये करंट डेट और ये आपके पास करंट टाइम दोनों आपको एक साथ बता देता है। फंक्शन का नाम क्या है, नाउ. ठीक है, इसी टाइप से हमारे पास एक और होता है, वो है current time stamp. Current time stamp जो है ये फंक्शन भी आपके पास डेट एंड टाइम आपके लिए रिटर्न करता है। दोनों का काम एक ही है। नाउ में भी देखेंगे 2024 7 31 और टाइम आपके पास जो आया है, तो आप नाउ फंक्शंस के थ्रू भी वही काम कर सकते हो और करंट अंडरस्कोर टाइम स्टैम्प के थ्रू भी यही सेम काम आप कर सकते हैं। ठीक है, इसी टाइप से दोस्तों एक और है आपके पास सिस्टम डेट। सिस्टम डेट यानी कि सिस डेट क्या करता है, ये फंक्शन भी आपके लिए क्या करता है, return the time at which the function executes, यानी कि ये भी आपके लिए क्या करेगा, डेट एंड टाइम आपको देता है। तो तीन फंक्शंस बताए मैंने। एक है दोस्तों आपके पास में नाउ फंक्शन, ये क्या दे रहा है आपको करंट डेट एंड टाइम। दूसरा फंक्शन क्या था आपके पास करंट टाइम स्टैम्प, इसके थ्रू भी मिल रहा है। और एक और बता दिया मैंने सिस्टम डेट, तो इसके थ्रू भी आप ले सकते हैं डेट एंड टाइम दोनों। इसी टाइप से दोस्तों अब यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट बात है कि सिस्टम डेट जो है और नाउ में क्या एक डिफरेंस अपने पास होता है। तो ये जो आपके पास में नाउ फंक्शन है, ये क्या है कि जब आपने स्टेटमेंट दिया, जैसे मैंने सपोज कि मैं क्लास में जाता हूँ, एक एग्जांपल देता हूँ, उस क्लास में घुसा तो पूछा टाइम क्या हो, मैंने कहा नौ बजे, और पंद्रह बीस मिनट बाद अगर किसी ने टाइम पूछा, क्योंकि एंटर होते हुए जो टाइम था तो मैं वो भी क्या बोलता हूँ नौ बजे ही है, लेकिन एक्चुअली में पंद्रह बीस मिनट और निकल चुके, तो मुझे क्या कहना चाहिए था नौ बज के पंद्रह मिनट या नौ बज के बीस मिनट हुए। तो ये काम नाउ नहीं करता है। नाउ क्या है कि जैसे ही आपने एंटर दबा दिया, अब वो टाइम आपके पास आएगा, भले ही फंक्शन आपका खत्म हो रहा है, उससे बीच में आप कितना ही डिले करा दे। जैसे मैंने एंटर किया, पंद्रह सेकंड का डिले था, और उसके बाद अगर मैं नाउ में देखूंगा तो वो नाउ जो है वो पंद्रह सेकंड पहले वाला ही टाइम बताएगा जब मैंने एंटर किया। लेकिन जो सिस डेट है वो आपको डिले अगर आपने किया है तो डिले होने के बाद का टाइम, मतलब जब वो रन हो रहा होगा तब का टाइम आएगा, और जब मैंने एंटर किया होगा वो टाइम कौन दिखाता है, नाउ। इसका मैं आपको एक डिफरेंस भी बताऊंगा, मतलब डिफरेंस तो यही था लेकिन एग्जाम्पल के साथ बताता हूँ। तो system date returns the time at which it execute. The difference जो डिफर जो है, the differ from a behaviour of now which return a constant time. Now function क्या करता है दोस्तों, कांस्टेंट टाइम आपको रिटर्न करता है, जबकि आपके पास में सिस्टम डेट क्या करता है, एग्जीक्यूशन का जो टाइम है वो आपको रिटर्न करता है। इसका एग्जाम्पल देख लेते हैं दोस्तों। मैंने लिखा है सेलेक्ट, फिर है नाउ, नाउ आएगा अभी का टाइम, फिर पाँच सेकंड का गैप आएगा, और उसके बाद मैंने फिर से नाउ करा। तो इस केस में क्या करेगा ये कि पहले जो नाउ का टाइम, मतलब जब मैं एंटर करूंगा वो टाइम पाँच सेकंड के बाद में भी दोस्तों वही टाइम बताएगा, मतलब सेकंड्स में भी ये चेंजेस नहीं करेगा। देखते हैं, मैंने एग्जीक्यूट कर दिया, पाँच सेकंड का गैप ले रहा है, और उसके बाद वापस आप देखेंगे तो आपके सामने आया, इसमें भी आपके सामने क्या दिखा रहा है दो सेकंड, और इसमें भी क्या दिखा रहा है दो सेकंड, जबकि इसका टाइम क्या होना चाहिए था, अगर ये दो सेकंड है तो ये आपके पास में सात सेकंड होना चाहिए था, क्योंकि पाँच सेकंड का गैप भी है। ये देखेंगे पाँच पॉइंट जीरो वन सेकंड लगे इसको एग्जीक्यूट होने में, लेकिन फिर भी दोनों का टाइम एक जैसा ही है। लेकिन दोस्तों यही काम अगर आप किसके थ्रू करते हैं, सिस्टम डेट के थ्रू, है ना, सिस डेट, ये क्या करेगा, जब आप रन करेंगे वो टाइम आपको दिखाएगा, फिर पाँच सेकंड का गैप लेगा और पाँच सेकंड के बाद अगर वापस आप सिस्टम डेट लेते हैं तो दोस्तों नया वाला टाइम पाँच सेकंड बाद वाला टाइम आएगा। इसको देखते हैं, जैसे मैंने इसको रन किया है आप देखेंगे यहाँ आपके सामने पाँच सेकंड के बाद जो टाइम आ रहा है, जैसे इसमें 42 है और इसमें आपके पास है 47, ठीक है। तो इस तरीके से दोनों में एक डिफरेंस भी होता है। नाउ क्या करता है, कांस्टेंट टाइम देता है, जबकि सिस्टम डेट आपके सामने अपडेटेड टाइम जो भी रनिंग टाइम पे मतलब एग्जीक्यूशन का टाइम है वो आपको ये रिटर्न करता है। तो मैंने आपको इसको कंपेयर करके भी दिखा दिया है। इसी टाइप से दोस्तों अगर हम नेक्स्ट बात करें तो अपने पास एक फंक्शन आता है डेट। डेट फंक्शन क्या काम करता है कि जो करंट डेट है, ठीक है, ये नाउ में से अगर मैं बात करता हूँ, जो भी आपके पास में आपने इसको टाइम जो टाइम आपने इसको पास किया है, जो टाइम आपने इसमें पैरामीटर में भेजा है, इसमें से जो डेट फॉर्मेट है मतलब जो डेट है वो आपको ये रिटर्न करता है। तो बेस्ट रहेगा मैं यहाँ पर लिखता हूँ नाउ, आज की जो डेट और टाइम है, now function क्या करता है, डेट एंड टाइम दोनों देता है, ये आप ऊपर देख रहे हैं। इस डेट एंड टाइम में से आप डेट निकाल करके देख रहे हैं, तो डेट एंड टाइम में से डेट कैसे निकाल रहे हैं आप, यूजिंग डेट फंक्शन। आप ऐसे तो करंट डेट से भी देख सकते थे, सी यू आर डेट भी आप यूज कर सकते थे, लेकिन अगर मैं ये कहता हूँ कि किसी एक पर्टिकुलर डेट एंड टाइम में से अगर आपको डेट निकालना है तो कौन सा फंक्शन यूज करते हैं आप, डेट फंक्शन, ठीक है। तो डेट फंक्शन डेट निकाल के आपको रिटर्न करता है। ऐसे ही आपके पास एक फंक्शन है दोस्तों एक्सट्रैक्ट। एक्सट्रैक्ट क्या काम करता है, नाउ में से ईयर निकालता है, ठीक है। आप लिख सकते हैं सेलेक्ट एक्सट्रैक्ट ईयर्स फ्रॉम, ठीक है, तो आप क्या लिखते हैं, select extract year from now. Now में से जो सन है 2024 वो ईयर आपको निकाल करके दिखा देता है, कौन, एक्सट्रैक्ट फंक्शन। अब एक्सट्रैक्ट में से मतलब ये जो आपने ईयर लिखा है या जो भी नाउ है इसमें से आपको क्या एक्सट्रैक्ट करना है, ईयर करना है, तो आप क्या लिख देंगे, ईयर। अगर आप इसमें से दोस्तों मंथ एक्सट्रैक्ट करना चाहते हैं तो आप क्या लिख देंगे यहाँ पर, मंथ, ठीक है। क्या लिखा है, सेलेक्ट एक्सट्रैक्ट मंथ, तो मंथ आपको दे देगा। और ऐसे अगर आप आज की तारीख देखना चाहते हैं नाउ में से, ठीक है, तो आप क्या देख रहे हैं यहाँ पर, नाउ में से डे निकाल रहे हैं। एक फंक्शन मैंने आपको अभी यहाँ पर बताया था, वो था नाउ में से डेट निकालना। अब नाउ में से डेट के साथ साथ मैं उसमें से ईयर, मंथ या फिर डे निकालना चाहता हूं तो मैं एक्सट्रैक्ट फंक्शन को यूज कर सकता हूं। एक्सट्रैक्ट के साथ साथ दोस्तों आपके पास अपने आप में एक फंक्शन होता है ईयर, मंथ और डे भी, जैसे एक्सट्रैक्ट कर रहे थे सेम वैसे ही इसमें आपके पास क्या होता है, एक फंक्शन है ईयर। अगर आप जाके लिखते हैं ईयर, नाउ में से क्या निकालना है, ईयर, तो ये भी वही आपको आउटपुट देगा। और ऐसे ही दोस्तों जो मैंने लिखा था एक्सट्रैक्ट ईयर फ्रॉम नाउ, ये भी आपको वही आउटपुट दे रहा है। तो देखिए दोनों ही काम सेम करते हैं, सेलेक्ट ईयर नाउ या फिर आप देख रहे होंगे एक्सट्रैक्ट ईयर फ्रॉम नाउ, ठीक है। तो दोनों का सेम काम है, आपको जो अच्छा लगे आप उसको यूज कर सकते हैं।
ऐसे ही अगर मैं ईयर की जगह यहाँ से निकालना चाहता हूँ मंथ, ठीक है, जैसे एक्सट्रैक्ट में मैंने निकाला था, तो एक्सट्रैक्ट में मैंने यहाँ से क्या निकाला था, ठीक है, एक तो था डे, एक था मंथ। आप डायरेक्ट मंथ भी ले सकते हैं, एक्सट्रैक्ट मंथ फ्रॉम नाउ करके देखेंगे तो भी, लेकिन ये वाला जो बाद वाला है एक्सट्रैक्ट वाला, वो थोड़ा बड़ा प्रोसेस लगता है, ठीक है। तो आप सिंपल सा मंथ लिख सकते हैं, ठीक है, सेलेक्ट मंथ ऑफ नाउ, तो ये करंट डेट एंड टाइम में से आपके सामने मंथ निकाल के दिखाएगा। और ऐसे ही दोस्तों आपके पास डे भी है जो एक्सट्रैक्ट के थ्रू भी काम करता है, और आप यहाँ पर डायरेक्टली लिख सकते हैं। तो ये आज की डेट निकाल करके आपको दिखा रहा है, डेट में से भी डे, ठीक है, इस तरीके से काम कर सकते हैं। जैसे आपने देखा था अभी कि मैं आपको कह रहा था कि आपको इस नाउ में से डेट निकालनी है, मतलब डे निकालना है या मंथ निकालना है या फिर ईयर निकालना है। ऐसे ही दोस्तों आप यहाँ से आर निकालना चाहते हैं, जैसे मैं कह रहा था कि सोलह बज करके, यानी कि दोपहर के चार बज के टाइम कुछ हो रहा है। ऐसे ही आप उसमें से मिनट निकालना चाहते हैं तो मैं कह सकता हूँ चार बज के पचास मिनट हो रहे हैं, और उसमें भी कितने सेकंड हो रहे हैं अगर आप ये देखना चाहें तो फंक्शन क्या है, सेकंड। आप उसमें से सेकंड भी निकाल सकते हैं, 45 सेकंड्स हुए हैं एंटर करते टाइम पे। इसी टाइप से दोस्तों आपके पास है डेट डिफरेंस। डेट डिफरेंस का मतलब क्या हो गया कि सपोज मेरे पास 10 जुलाई थी, 10 जुलाई से लेकर के आज की जो डेट है उसके बीच में डिफरेंस कितने दिनों का था, तो दोस्तों वो माइनस इक्कीस है, मतलब 31 से और 10 को अगर आप यहाँ पर देखें 10 से 31 दिन के बीच का जो गैप है, ठीक है, तो इसमें से मैं क्या कर रहा हूँ, ये माइनस करता हूँ तो क्या आता है आपके पास में 21 आएगा आपके पास, ठीक है। इसी टाइप से जैसे आप डिफरेंट डेट यहाँ पर डेट देख रहे थे, ऐसे ही अगर आप ऐड करना चाहते हैं, अभी तो क्या दिखा रहा था माइनस, अगर आप ऐड करना चाहते हैं तो आपके पास अलग-अलग टाइप के फंक्शंस होते हैं। इसमें बस आपको क्या करना होता है, एंटर लिखना होता है, सेलेक्ट, उसके बाद आप लिखते हैं डेट अंडरस्कोर ऐड। आप डेट अंडरस्कोर ऐड के साथ साथ इसमें ऐड डेट भी लिख सकते हैं। तो मैं पहले जाके लिख देता हूँ डेट अंडरस्कोर ऐड, और ये जो आपके पास डेट है, ठीक है, यानी कि जो आपके पास 4 जुलाई है उसमें मुझे 7 दिन और ऐड करने हैं। क्या डेट आ जाएगी दोस्तों, तो 4 में 7 दिन और ऐड करेंगे तो 11 तारीख अपने पास हो जाएगी। इसी काम को करने के लिए हमारे पास एक और फंक्शन है, वो है ये रहा, ठीक है, मतलब है ऑलमोस्ट वही। हमने क्या लिखा है, डेट अंडरस्कोर ऐड, और इसी काम को हम ऐड डेट नाम के फंक्शन से भी कर सकते हैं। दोनों में कोई गैप, मतलब दोनों में कोई डिफरेंस नहीं है, काम करने का तरीका चेंज है। ऐड डेट और डेट जो है आपके पास में डेट अंडरस्कोर ऐड नाम के फंक्शंस के थ्रू भी आप कर सकते हैं। जो आप ऐड कर रहे हैं दोस्तों, आप अगर सब्ट्रैक्ट करना चाहते हैं तो वो भी आप कर सकते हैं, ठीक है। तो मैं यहाँ पर क्या कर रहा हूँ, इसको सब्ट्रैक्ट कर रहा हूँ। सब्ट्रैक्ट करने का मतलब क्या हो गया, जैसे मैं इसमें आज की तारीख से 10 दिन जोड़ता हूँ, मैं आज की तारीख से 10 दिन कम करके देखना चाहता हूँ। सपोज एक डेट है मेरे पास यहाँ पर, ठीक है, जैसे कि ये मैंने ले लिया है, आज की डेट ले लेता हूँ सपोज 31।
उसमें मैं सात दिन कम करके देखना चाहता हूँ तो क्या आएगा दोस्तों, चौबीस तारीख, ठीक है। इसी टाइप से अगर आपके पास दूसरा जो फंक्शन मैं कह रहा था, एक डेट अंडरस्कोर सब था और एक आपके पास क्या है, सब डेट, ठीक है, यानी कि सबट्रैक्ट डेट है आपके पास। तो इसमें भी अगर आप चाहें तो आप कोई भी डेट लेना चाहें, जैसे मैं बीस तारीख से लेता हूँ और उसमें मैं सात दिन और कम करना चाहता हूँ तो क्या आ जाएगा, तेरह तारीख है, ठीक है। इस तरीके के Functions आप यहाँ यूज़ कर सकते हैं। ऐसे ही दोस्तों आपके पास एक डेट फॉर्मेट भी होता है। डेट फॉर्मेट में आप ये बता सकते हैं जो भी आप यहाँ टाइम दे रहे हैं, ठीक है, तो उसको जो फॉर्मेट है वो आपको निकाल करके दिखाएगा। इसमें ये डब्लू का मतलब होता है वीक, इसका मतलब होता है वीक डे है, ये बेसिकली ये मंथ है, ये आपके पास में डेट और ईयर आ जाता है। तो आप देखेंगे दोस्तों ये ये जो है आपको क्या दिखा रहा है, वीक डे, यानी कि आज जो है वो थर्सडे है। इसी टाइप से ये क्या दिखा रहा है, जुलाई, क्योंकि मंथ हमने लिखा है। इसी टाइप से फोर, ये क्या है आपके पास में, ठीक है, तो आपके पास में डेट दिखा रहा है जो मैंने इसमें लिख रखी है उसके हिसाब से। इसी एग्जाम्पल को अगर मैं थोड़ा सा चेंज करता हूँ तो मैं इसमें क्या लिख देता हूँ, करंट डेट। करंट डेट क्या कर देगा, आज की तारीख, क्योंकि वो मैंने चार जुलाई का लिखा है। अगर मैं आज की डेट से देखना चाहता हूँ तो वो मैं डब्ल्यू एम डी वाई जो भी लेना चाहता हूँ वैसे दिखा देगा। तो बेसिकली आज क्या हो गया, वेडनेसडे। अब इसमें क्या है कि अगर आप चाहते हो पहले आप यहाँ पर मंथ लेना चाहते हो, उसके बाद आप यहाँ पर डेट लेना चाह रहे हो, ठीक है, आप जैसा भी लेना चाहें, जैसे मैं यहाँ पर जाकर के डी लिखना चाह रहा हूँ, आप लिख सकते हैं। यहाँ पर अगर आप चाहें तो आप यहाँ पर डब्ल्यू लिखना चाहें, ईयर लिखना चाहें, जो भी आप यहाँ पर लिखना चाहें वो भी आप लिख सकते हैं। तो आप देखेंगे ये क्या कर रहा है, क्योंकि मैंने यहाँ पर इस डब्ल्यू को मुझे थोड़ा कैपिटल लिखना था, तो आप देखेंगे आपको वेडनेसडे डिस्प्ले कर रहा है, ठीक है। अदरवाइज वो अगर स्मॉल लिख रहे थे तो थ्री आपको डिस्प्ले कर रहा था, जो कि आपके पास वेडनेसडे बनता है, लाइक मंडे ट्यूसडे वेडनेसडे, ठीक है। तो कैपिटल लिखेंगे तो ये आपको कंप्लीट जो है वो वेडनेसडे यानी कि जो डे है आज का वो कंप्लीट आपको डिस्प्ले करता है। ऐसे ही आपके पास में आप जो चेंज करके भी देख सकते हैं। नेक्स्ट आपके पास था वो था डे ऑफ वीक, आज का जो दिन है वो कौन सा है। तो आपने अभी अभी देखा था कि मैंने इसमें बताया था, ठीक है, एग्जाम्पल के थ्रू अगर हम देखें तो मैंने यहाँ पर क्या देखा है, जैसे चार सात है, तो चार तारीख को कौन सा आपके पास डे ऑफ वीक था, तो ये आपको दिखाना है फाइव। इसी में अगर मैं अगर आज की करंट डेट डाल देता हूँ, या मैं सपोज इसमें जाकर के लिख देता हूँ नाउ, ठीक है, तो नाउ फंक्शन अगर मैं इसमें यूज़ करता हूँ तो ये दिखा देगा चार, यानी कि ये क्या दिखाता है दोस्तों, संडे से शुरू करता है, संडे, मंडे, ट्यूसडे और उसके बाद ये दिखाएगा आपको वेडनेसडे, ठीक है। तो एक चीज़ ध्यान रखिएगा कि यहाँ पर जो आप लिख रहे थे वो वेडनेसडे आपके पास आ रहा था, करंट डेट जो है वो फिर आपको मंडे, ट्यूसडे, वेडनेसडे उसको कंसिडर करके दिखा रहा था।
नेक्स्ट है आपके पास डे ऑफ मंथ, ठीक है, जैसे हमने यहाँ देखा था डे ऑफ मंथ क्या है आपके पास में, तो अभी कौन सा महीना चल रहा है दोस्तों, तो आ, मैंने यहाँ लिखा है sorry day of month. Day of month क्या करता है, आज का दिन दिखा रहा है, यानी कि तारीख कौन सी आपके पास होती है वो आपको ये दिखाता है। ऐसे ही अगर आप देखना चाहें डे ऑफ ईयर, ठीक है, तो ये डे ऑफ ईयर क्या काम करता है दोस्तों, मैं इसको सिंपल सा कॉपी पेस्ट करता हूँ। ये बताता है कि एक जनवरी से लेकर ये 2024 जो है वहां से लेकर के आज तक जो दिन आपके पास में वो टोटल कितने दिन हो गए, तो 186 है 4 जुलाई के अकॉर्डिंग। लेकिन अगर मैं इसको थोड़ा सा चेंज करता हूँ, आज की तारीख बताता हूँ 31, तो उसमें क्या है 213 दिन अपने पास हो चुके हैं। और ऐसे ही अगर हम बाय the way यहाँ पर जाकर के लिख देते हैं सपोज कि 12 31 दिसंबर 2024 को कितने दिन हो जाएंगे, तो तीन सौ छियासठ दिन, 366 डेज अपने पास इस एक साल में हो जाएंगे। ऐसे ही दोस्तों नेक्स्ट अपने पास है लास्ट डे। लास्ट डे का मतलब है कि आज की जो तारीख है इस महीने का लास्ट डे कौन सा है। हालांकि दोस्तों 31 जो डे है वो लास्ट ही है, तो जब मैं इसको रिटर्न करूंगा तो ये आपको 31 जुलाई दिखाना, जो एक्चुअल में आज जुलाई का लास्ट डे ही है। तो ये अगर आज की जगह मैं कुछ और डेट भी लिखता इसमें, ठीक है, सपोज कि मैं इसमें जाकर के 6 मंथ देखता तो आपको दिखाता 30 तारीख, यानी कि जून में आपके पास लास्ट डे जो है वो ये था। अगर आप यहाँ पर जाके फरवरी लिखते तो फरवरी में 29 तारीख लास्ट डे थी, लीप ईयर था इस वजह से, ठीक है। तो ऐसे ही आपके पास में आप और भी दूसरे देख सकते हैं फंक्शन, जैसे कि आपके पास है मेक डेट, यानी कि 2024 में अगर हम बात करें तो ये जो 186 नंबर का डे है आपके पास, उसकी तारीख क्या है, तो आप देख सकते हैं 4/7 आ रही है। और थोड़ा सा अगर मैं ऊपर जाके देखता हूँ तो यहाँ पर जैसे आप देख रहे होंगे 213 आज तक के दिन हो गए। तो अगर मैं इसको जाकर के लिख देता हूँ 213, ठीक है, 213, तो ये क्या कर देगा, आज की तारीख आपको दिखा देगा, यानी इस साल में आपका आज का दिन कौन सा है, मेक डेट, ठीक है, तारीख बताएं आप। इसी टाइप से दोस्तों आपके पास मेक टाइम भी होता है, आपने इसको कुछ टाइम पास किया है, ठीक है, time pass in the sense आपने इसमें टाइम कोई वैल्यू पास करी है तो वो आपको इसका टाइम कन्वर्ट करके दिखाएगा, जैसे बारह बजकर चौंतीस मिनट और छप्पन सेकंड, फिफ्टी सिक्स सेकेंड्स। ऐसे ही आपके पास आता है टाइम, यानी कि नाव में से अगर आप जैसे डेट निकाल लेते वैसे अगर आप टाइम निकालना चाहते हैं तो आपके पास है फंक्शन टाइम, ठीक है। तो ये डेट में से क्या करेगा, डेट एंड टाइम दोनों में से टाइम निकाल करके आपको दिखा रहा है। इसी टाइप से दोस्तों आप यहाँ पर यूज कर सकते हैं, जैसे डेट आप डिफरेंस देख रहे थे वैसे टाइम में डिफरेंस अगर आप देखना चाहते हैं इस डेट और या सॉरी इस टाइम और इस टाइम के बीच में कितना डिफरेंस है, तो वो आपको दिखाएगा एक घंटे बारह मिनट तेईस सेकंड का डिफरेंस आ जाता है। ऐसे ही दोस्तों अगर आप मंथ डेट देखना चाहते हैं, ठीक, सॉरी मंथ नेम अगर आप देखना चाहते हैं तो फिर आप जाकर ये लिखेंगे मंथ नेम करंट डेट। आज जो आपका महीना चल रहा है वो कौन सा चल रहा है दोस्तों, जुलाई। इसी टाइप से आपके पास है डे नेम, ठीक है, तो डे नेम क्या काम करेगा, ये आपको डे जो है वो आपको रिटर्न करेगा, जो आज जैसे जो मैंने पास किया इसमें, ठीक है, तो फेब्रुअरी थ्री इसको क्या था आपके पास ट्यूसडे आपके पास अवेलेबल था। ऐसे ही बहुत सारे Functions होते हैं दोस्तों जो हम लोग यूज़ कर सकते हैं डेट एंड टाइम के लिए। लेकिन यहाँ हम लोग आज जो देख रहे हैं ऑलमोस्ट मैंने सारे Functions बता दिए हैं। तो हम लोगों ने जो सारे Functions अभी जो देखे हैं वो दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं हमारे एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू पे भी। तो आज हम लोग एक बार इतना ही देखते हैं, Functions ऑलमोस्ट सारे हमने खत्म कर दिए हैं इस चैप्टर से रिलेटेड। अगर कोई डाउट आपको होता है तो दोस्तों आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। और इसके अलावा अगर आप कुछ कहना चाहें, कुछ पॉजिटिव कमेंट देना चाहते हैं हमको मोटिवेट करने के लिए, तो दोस्तों कमेंट सेक्शन में आप जरूर कुछ लिखिएगा। मिलते हैं अपने अगले वीडियो में, एक नया चैप्टर लेकर के आता हूं मैं आप लोगों के लिए। तब तक आप मेरे साथ जुड़े रहिए। Thank you.